नमस्कार दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड की सूचना दोस्तों अभी अभी लेके आया हूं मैं आप लोगों के सामने। तो ग्रुप डी के जिस भी कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किए थे, बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे थे वो कि हमारा एप्लीकेशन स्टेटस कब चेक होगा। तो दोस्तों आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टेटस आप चेक कर सकते हैं, किस किस के फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं दोस्तों और वो क्या कारण रहा है दोस्तों रिजेक्ट होने का, तो वो सारी खबर मैं दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। सबसे सटीक और विश्लेषण सहित खबर जानने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे रेड बटन को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, जहाँ पे आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों ये RRB Bhopal की ऑफिशियल वेबसाइट है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं दोस्तों, ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई है। तो दोस्तों यहाँ पे जो नोटिस भेजा, देखो नोटिस आपको हाईलाइट हो रहा है, रेलवे भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी सावधान। तो आपको सावधान होना है भाई, क्यों सावधान होना है, सबसे पहले देखिए आपकी जो आज की खबर है। तो दोस्तों ये चौबीस जुलाई को नोटिस आया था, कल रात को नोटिस आया था। इसके अंदर इसके अंदर कहा गया है दोस्तों, जो नोटिस है सबसे पहले आप यहाँ पे नोटिस देख सकते हैं। और अगर आपको सेकंड पॉइंट के अंदर लिख रखा है दोस्तों, आपको लॉगिन करना है और एप्लीकेशन स्टेटस को अपना चेक कर सकते हैं। और इसका टाइम पीरियड है दोस्तों पच्चीस जुलाई, यानी कि आज से और इकतीस जुलाई तक, यानी कि इकतीस जुलाई रात बारह बजे के बीच में, और आज से आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए जो नोटिफिकेशन आया है वो नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। तो ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसके अंदर कहा गया है दोस्तों, government of India, ministry of railway या Railway recruitment board की तरफ से जो नोटिस आया है दोस्तों, C E N number R R C zero one slash दो हज़ार उन्नीस है, recruitment of level one post है दोस्तों। एप्लीकेशन स्टेटस के बारे में यहाँ पे कहा गया है कि application were called for the various post of level one vide C E N number R R C एक दो हज़ार उन्नीस। तो दोस्तों इसके अंदर कहा गया है जो आपका एप्लीकेशन स्टेटस एक दो हज़ार उन्नीस है, उसकी जो स्क्रूटनी ऑफ एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो गई है दोस्तों। इसके लिए जो कैंडिडेट ने अप्लाई किया है तो उनके दो तरह के कैंडिडेट है दोस्तों। सबसे पहले वो कैंडिडेट है दोस्तों जो एलिजिबल है प्रोविजनली, यानी कि जिनका फॉर्म एक्सेप्ट हो गया है, और सेकंड कैंडिडेट वो है दोस्तों जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। तो किस कारण से रिजेक्ट हुआ है दोस्तों वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों सारे के सारे जितने भी रेलवे रिक्रूटमेंट के बोर्ड हैं उन सभी का आपको नो, नीचे नोटिफिकेशन दिया हुआ है दोस्तों। तो ये आपके सारे के सारे बोर्ड का आपको नोटिफिकेशन है दोस्तों। आप यहां से किसी भी बोर्ड के ऊपर क्लिक करके आप जा सकते हैं। तो अगर आपको किसी भी बोर्ड से आपने अप्लाई किया है तो उनका लिंक मैं ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुका हूं, तो आप वहां से आप डायरेक्ट लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों ये जो लिंक है ये लिंक आपका काम करेगा दोस्तों पच्चीस जुलाई से लेकर ग्यारह उनसठ इकतीस जुलाई तक। तो दोस्तों रात को ग्यारह बारह बजे तक करेगा। थर्ड पॉइंट के अंदर कहा गया है दोस्तों, अगर किसी भी कैंडिडेट का कैंडिडेचर कैंसिल हुआ है दोस्तों प्रोविजनली, तो इसके बाद वो आगे अप्लाई नहीं कर सकता दोस्तों। तो उसके पीछे क्या रीज़न रहे हैं दोस्तों वो भी आपको बताएंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों, जब किसी भी कैंडिडेट ने दोस्तों प्रोविजनल एलिजिबल कैंडिडेट है उसके लिस्ट के अंदर उसका नाम आ गया है दोस्तों, तो या फिर उसकी किसी भी तरह की किसी का नाम नहीं आया तो किसी भी तरह की मिस्टेक हो सकती है दोस्तों, प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है दोस्तों, या फिर उसके फ़ोटो का एरर हो सकता है दोस्तों, या फिर उसकी फ़ीस अनकम्प्लीट रह सकती है दोस्तों। तो ये बहुत सारे रीज़न है जिसकी वजह से फॉर्म कैंसिल हुआ है दोस्तों। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो आपको क्या देखना है, फिफ्थ पॉइंट के अंदर आपको किसी के भी बहकावे में नहीं आना है दोस्तों, किसी की बातों में नहीं आना है कि आपको रेलवे का एग्जाम मैं आपको क्लियर करवा दूंगा, आपके इतने पैसे लगेंगे। तो दोस्तों ऐसे इलीगल तरीके से भर्ती नहीं की जाएगी। जो भर्ती की जाएगी दोस्तों वो कंप्यूटराइज सिलेक्शन होगा दोस्तों, मेरिट के बेस के ऊपर कैंडिडेट का। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पे कहा गया है कैंडिडेट को एडवाइस किया गया है ओनली ऑफिशियल वेबसाइट को ही आप फॉलो करें, इसके अलावा आप किसी और वेबसाइट के चक्कर में ना पड़ें, ठीक है दोस्तों। तो वहाँ पे आपको सारी सारी ऑटोमेटिकली अपडेट मिलेगी दोस्तों, बिल्कुल ऑफिशियली। अगर आप चाहते हैं कि आपको सारी की सारी ऑफिशियल न्यूज़ प्रोवाइड करवाएं हम, तो आपको करना क्या है, नीचे रेड बटन को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है। इसके अलावा दोस्तों एस एम एस और ईमेल उन कैंडिडेट के पास भेज दी गई है मोबाइल नंबर के ऊपर या ईमेल I D के ऊपर जिनका कैंडिडेचर दोस्तों रिजेक्ट हो गया है, जिनकी जिनकी एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, तो उनको एस एम एस के द्वारा और ईमेल के द्वारा भी जानकारी मिल गई है दोस्तों, या मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों मैं आप आपको लेकर चलता हूँ दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, दोबारा सर्च करते हैं, एक बार दोबारा विजिट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आज एक और लिंक दिया गया है दोस्तों पच्चीस जुलाई का। तो पच्चीस जुलाई के अंदर दोस्तों जो रेलवे के अंदर एक भर्ती है दोस्तों जे ई के लिए, तो उसकी ऑफिशियली आंसर की आ चुकी है दोस्तों, फाइनल आंसर की। अगर आपको चेक करनी है ये फाइनल आंसर की, तो उसके लिए आपका ये नोटिस आया हुआ है और यहाँ पे आप फाइनल आंसर की चेक कर सकते हैं। जिसने ऑब्जेक्शन लगाया था दोस्तों, ऑब्जेक्शन लगाने के बाद ही संशोधित होने के बाद दोस्तों ये की आई है। तो आप लोगों के लिए एक और ये अन्य जानकारी मैं आपको इसी चैनल के द्वारा प्रोवाइड करवा रहा हूं दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। वीडियो को लाइक मैं बेशक मत करना, वीडियो को शेयर जरूर कर देना, ताकि जो जो कैंडिडेट एप्लीकेशन ग्रुप डी के स्टेटस को चेक नहीं कर पाए हैं या जिनको जानकारी नहीं मिली है, तो प्रत्येक कैंडिडेट के पास ये जानकारी पहुँच जाए, क्योंकि दोस्तों इसके लिए करोड़ों के अंदर कैंडिडेट है दोस्तों जिन्होंने अप्लाई किया है। तो दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक नए अंदाज के अंदर। All the best, have a good bye, good day. जय हिंद, जय भारत।